Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? तो मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। तो आज की वीडियो का टॉपिक है what is a Facebook metaverse. आपको पता है फेसबुक ने अपना नेम चेंज करके META VERSE कर दिया है। It is now known as metaverse. So ये META VERSE है क्या, ये हम डिस्कस करेंगे। प्लस हम डिस्कस करेंगे कि क्या फेसबुक ने अपने नाम को META VERSE किया है या ये META VERSE है क्या चीज़। चलिए आगे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो के साथ। सो, आप सभी को पता है फेसबुक ने अपने नाम को बदल के मेटा कर दिया है, जिसने जैसे कि मार्क जुकरबर्ग जो है उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि वो क्लियरली फ्यूचर को थिंक करते हैं कि फ्यूचर जो इंटरनेट का है वो किसी ऐसी चीज़ में लाए करता है जो कि बियॉन्ड बियॉन्ड आवर थिंकिंग है, beyond our thinking, that is known as metaverse. Metaverse क्या है? ये एक वर्चुअल वर्ल्ड है where people will live, work, play together but in a virtual world. एक अलग से वर्चुअल वर्ल्ड में वो खेलेंगे, कूदेंगे, वो एक दूसरे से बात करेंगे, वो एक दूसरे के साथ मीटिंग अटेंड कर पाएंगे, घर बैठे बैठे ही वो शॉपिंग कर पाएंगे। अब आप बोलेंगे कि शॉपिंग तो हम वैसे भी घर बैठ के कर सकते हैं, हम यहाँ पर भी जूम मीटिंग कर सकते हैं। तो इस META VERSE में, ये META VERSE क्या है, इसमें एक्चुअल में क्या, आ, क्या ऐसा एडिशनल चीज़ें हैं जो हम कहें कि ये इतना ख़ास हो जाता है। तो आज की वीडियो इसी के बारे में है, तो हम डिस्कस करेंगे कि ये इतना इम्पोर्टेंट कैसे हो जाता है। और META VERSE को थोड़ा सा टिपिकल है ये टॉपिक समझना, बट मैं आपको डायग्राम के थ्रू सारा समझा दूंगी। उससे पहले थ्योरी है, तो थ्योरी को थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे, ठीक है। सो फेसबुक ने अपनी यात्रा जो है वो मेटा के रूप में दोबारा से शुरू की है एज मेटा। आप सभी को पता है फेसबुक पे बहुत सारे एलिगेशंस लगने लग गए थे, बहुत सारे बड़े-बड़े लीडर्स जो थे वो सब बोलने लग गए थे कि जो प्राइवेसी है वो उनकी लीक हो रही है। प्लस बहुत सारे एलिगेशंस जो है फेसबुक पे लगने लग गए थे, जैसे कि फेसबुक हेट्रेड फैला रहा है, कम्युनिज्म फैला रहा है। तो जिस वजह से मार्क जुकरबर्ग जो है वो एक ऐसा स्टेप लेके आए हैं फेसबुक के लिए कि उसके बाद में ये जो सारे एलिगेशन थे, सारे ब्लेम्स थे, वो भी हट जाएंगे। सो ये जो META VERSE है ये एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जो कि है कनेक्ट 2021, जिसमें मार्क जुकरबर्ग ने मेटा फेसबुक ये बोला था कि वो फेसबुक का नेम चेंज करके मेटा रख रहे हैं। META VERSE का मतलब क्या है? मेटा का मतलब होता है, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ मेटा प्लस वर्स। मेटा का मतलब है बियॉन्ड, और वर्स आया है आपके यूनिवर्स से, तो बियॉन्ड यूनिवर्स आप लगा लो, right. So this is the meaning of metaverse या फिर आफ्टर यूनिवर्स, जो हमारी सोच से भी परे है उसे हम बोलेंगे meta, that is beyond our thinking, beyond our beyond universe, जो कि हमारी कल्पना से अलग है। मतलब जो हम कल्पना कर सकते हैं उसको वर्चुअल रियलिटी में उतारना। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं चाहती हूँ कि यहाँ मैं बैठी हूँ लेकिन मेरी फ्रेंड भी आके मेरे साथ यहाँ बैठ जाए, तो क्या ये पॉसिबल है? वो बिना यहाँ पर आए, उसकी प्रेजेंस ना हो, ना मैं कोई गेट खोलूँ उसके लिए, ना ही वो अंदर एंटर करे, लेकिन फिर भी मैं चाहती हूँ कि उसकी प्रेजेंस मेरे साथ में रहे, जस्ट लाइक अ भूत, राइट। भूत मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, जस्ट लाइक अ स्पिरिट, कि मैं चाहती हूँ कि वो मेरे साथ में रहे हमेशा, और उसको मैं कैसे पॉसिबल कर सकती हूँ, वो पॉसिबल हो सकता है META VERSE से। ऑल राइट, सो ये META VERSE कोई नई चीज़ नहीं है। जो नील स्टीफनसन थे, इनको क्रेडिट जाता है for coining the term that is metaverse. उन्होंने एक नॉवल, फिक्शन नॉवल लिखी थी 1992 में, that is snow crash, जिसके ऊपर ये सारा META VERSE है। उन्होंने सबसे पहले ही ये विजन कर लिया था कि किस तरीके से जो इस नॉवल में उन्होंने दिखाया है कि अवतार्स दिखाए हैं। अब आपने देखे होंगे फेसबुक में आप अपने अवतार क्रिएट करते हो, इसी तरीके से स्नो क्रैश में उन्होंने ये दिखाया फिक्शन नॉवल में। एक फिक्शन है ये, फिक्शन क्या होता है, रियलिटी नहीं होती, ये प्योरली आपकी कल्पना होती है। तो उसी कल्पना को सच करके दिखा रहे हैं मार्क जुकरबर्ग और और कंपनीज़ भी जैसे माइक्रोसॉफ्ट वगैरह, वो भी इसकी तरफ जो है आगे बढ़ रहे हैं, that is META VERSE की तरफ। तो ये जो स्नो क्रैश था, ये जो नोवेल था, इसमें बेसिकली अवतार क्रिएट किए गए थे, जिसमें जो थ्री डी बिल्डिंग्स में, ठीक है, एक थ्री डी बिल्डिंग होती है, थ्री डी अवतार हैं ये, जो कि रियल में, असलियत में बिल्डिंग में मिलते हैं और एक वर्चुअल रियलिटी इन्वायरमेंट में मीटिंग होती है और ये सब होता है। अब ये चीज़ क्या है ये आपको समझ में आएगा सिर्फ और सिर्फ डायग्राम के थ्रू। अभी हम डिस्कस करते हैं और थ्योरी सी थ्योरी पढ़ते जाते हैं और आगे बढ़ते हैं। से, जब से बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, जब से ये नॉवल उन्होंने नील स्टीफनसन ने नॉवल कॉइन किया है META VERSE के नाम से, जो फ्रिक्शन था इसका स्नो क्रैश, तब से ही बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं इस फील्ड में to make real metaverse and online virtual world which will incorporate to augmented reality, virtual reality, 3D holograph, holographic avatars, video and other means of communication. जैसे जैसे कि META VERSE एक्सपैंड करेगा, ये ऑफर करेगा hyper real alternative world for you to coexist in. एक हाइपर ऑल्टरनेटिव वर्ल्ड ये क्रिएट कर देगा हमारे जीने के लिए। अब ये कैसे करेगा आगे समझेंगे।
अभी भी META VERSE एग्जिस्ट करता है कुछ ऑनलाइन गेम्स में, जैसे कि फोर्टनाइट हो गया, माइनक्राफ्ट हो गया, रोबलॉक्स हो गए। ये कुछ गेम्स हैं जिसमें एक्चुअल में META VERSE एग्जिस्ट करता है इन ऑनलाइन गेम्स में। META VERSE क्या है ये? ये एक शेयर्ड वर्चुअल एनवायरनमेंट है जहाँ पर लोग जो हैं एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट के थ्रू। मतलब एक शेयर वर्चुअल एनवायरनमेंट को लोग अलग-अलग जगह से इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल सी, मैं यहाँ पर बैठी हूँ, मेरी फ्रेंड यहाँ बैठी है, मैं चाहती हूँ कि जो मैं देख रही हूँ वही चीज़ वो देखे और मेरे को उसकी प्रेजेंस मेरे साथ में ही फील हो, राइट। तो मेरे पास कुछ ऐसे डिवाइसेस होंगे, कुछ ऐसे चश्मे होंगे जो मैं लगाऊंगी, थ्री डी गॉगल्स, और उसमें ही ऐसा डिवाइस होगा जिसकी वजह से, और उसने भी ये डिवाइस लगा रखा होगा अपनी आइज़ पे, ठीक है, आइज़ और ईयर्स पे। तो क्या होगा, जो चीज़ मैं देख रही होंगी वही चीज़ वो देख रही होगी और मुझे ऐसी फीलिंग आएगी उन चश्मों के थ्रू कि मेरे साथ में ही मेरी फ्रेंड भी बैठी हुई है और वो वही चीज़ देख रही है जो मैं देख रही हूँ। और सिमिलरली मेरी फ्रेंड को भी यही फील आएगी कि मैं बिल्कुल उसके साथ में बैठी हूँ और देख रही हूँ कुछ। अब आपने जब मूवी थिएटर में जाते होगे और थ्री डी गॉगल्स लगाते होगे तो ऐसा लगता है जैसे कि हर चीज़ आपके पास में आ गई हो, राइट। ऐसा लगता है आप एक वर्चुअल रियलिटी में घुस गए हो, आप उस मूवी में ही घुस गए हो, वो पेड़ पौधे आपके साथ में हैं, हर चीज़ चाहे वो प्लेन हो चाहे कुछ भी हो, बिल्कुल आपकी आंखों के सामने इस तरीके से आता है कि वो रियलिटी बन जाती है। तो इसी तरीके का ये META VERSE है। तो वो जैसे ही आप ये डिवाइस को पहनोगे तो इस तरीके से लगेगा जैसे कि आपकी फ्रेंड जो है बिल्कुल आपके साथ में ही बैठी है। अब यहाँ पर सिर्फ बैठने का नहीं, फेसबुक ये दावा कर रहा है, ये लोग ये भी दावा करते कर रहे हैं कि कुछ ऐसे टचेस हैं जो हम लोग फील कर सकते हैं। For example holding the hand, अगर मुझे मान लो मेरी फ्रेंड का हाथ पकड़ना है तो मुझे इस तरीके से फील भी आएगी कुछ सेंसर्स के थ्रू, यहाँ पर कुछ सेंसर्स लगे होंगे डिवाइस में जो कि मेरे को एक्चुअल में फ़ील करवाएंगे कि वो साथ में बैठी है और मेरा हाथ भी पकड़ा हुआ है उसने। सो, ये बहुत ही डिफरेंट चीज़ है META VERSE, बहुत ही अलग हाई लेवल पे जो है ये सोचा गया है, राइट। अब चलिए, META VERSE एक शेयर वर्चुअल एनवायरनमेंट है जो पीपल एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट के थ्रू। टेक्नोलॉजीज़ जैसे कि वर्चुअल रियलिटी और augmented realities are combined together in a metaverse to create a sense of virtual presence. Augmented reality और वर्चुअल रियलिटी ये दोनों चीज़ कंबाइन होके META VERSE में ऐसा सेंस देती हैं जैसे कि वर्चुअल प्रेजेंस का। फॉर एग्जांपल रियल में कोई प्रेजेंट नहीं है लेकिन आपको लगेगा वर्चुअली कोई साथ में प्रेजेंट है।
तो ऑगमेंटेड रियलिटी क्या है? ये ऑगमेंटेड रियलिटी होती है आपकी जिसमें 25 परसेंट तो वर्चुअल होता है और 75 परसेंट एक्चुअल में होता है। अब गेम देखना आप, आपने पोकेमोन गो गेम देखा होगा, उसमें क्या होता है कि आप अपनी कंप्यूटर स्क्रीन ऑन कर देते हैं, आप दिखाई देते हैं उसमें और इस तरीके से लगता है जैसे पोकेमोन जो है आपके पीछे पीछे ही रन कर रहा हो। तो that is augmented reality. Virtual reality क्या है? इसमें 75 परसेंट चीज़ें वर्चुअल होंगी और 25 परसेंट रियलिटी होगी। तो ये हम पढ़ेंगे आगे कि किस तरीके से 75 परसेंट वर्चुअल और 25 परसेंट रियल होगी, राइट। सो ये META VERSE क्या है? Metaverse it is a combination of multiple elements of technologies including virtual reality जो अभी हमने डिस्कस करी है, augmented reality, videos where users go live within a digital universe. मतलब एक डिजिटल ही यूनिवर्स है। अब मान लीजिए हम जिस यूनिवर्स में रहते हैं यहाँ पर हमारा एक अपना यूनिवर्स है, लेकिन जैसे ही हम उस डिवाइस को पहन लेंगे, राइट, और जो और लोग भी पहन लेंगे तो एक डिफरेंट ही यूनिवर्स हमें दिखेगा। आपने देखा होगा रोबोट मूवी में किस तरीके से वो गॉगल्स पहनता है, उसको अपने सामने कुछ कुछ दिखता है, वो वहाँ से ऑपरेट करता है और ऑपरेट करके वो सारा काम हो जाता है और वो चीज़ बस वही देख सकता है, वो रोबोट ही, बाकी कोई भी वो चीज़ नहीं देख सकता। तो यही चीज़ है META VERSE में भी। META VERSE में जो यूज़र्स होंगे they can work, play and stay connected with friends through everything from concerts and conference to virtual trips around the world. वो एक दूसरे के साथ खेल सकते हैं, काम कर सकते हैं, they can connect with friends, everything, मतलब कॉन्सर्ट अटेंड कर सकते हैं, पार्टीज़ अटेंड कर सकते हैं, वर्चुअल ट्रिप्स अटेंड कर सकते हैं थ्रू आउट दी वर्ल्ड। मतलब वर्ल्ड के किसी भी कोने में बैठ के आप कहीं भी पार्टी अटेंड कर सकते हो। So this is a metaverse. मतलब आपकी फिज़िकल प्रेजेंस ज़रूरी नहीं है, वहाँ पर आपकी एक वर्चुअल प्रेजेंस होगी। ऑल राइट, चलिए, जो मैथ्यू बॉल हैं, managing partner of venture capital from Apelian industry, February 2021 के एस्से में जो उन्होंने वेबसाइट पे पब्लिश कराया था, ये बोला था कि right now we are on the cusp of next internet. हम अब एक दूसरी नेक्स्ट इंटरनेट की सीढ़ी में हैं अब। सो, ये जो META VERSE है, <clears throat> when to expect META VERSE, ये कब तक आएगा? मार्क जुकरबर्ग ने जो न्यूली नेम मेटा है, फॉर्मली जिसको हम फेसबुक बोलते थे या बोलते हैं, उसको बोला है कि उसके फीचर्स को आने में, मेन स्ट्रीम में उतारने में पाँच से दस साल लग जाएँगे to make it in a to make it as a reality. कुछ एक्सपेक्ट्स META VERSE के अभी भी एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि अल्ट्रा फास्ट ब्रॉडबैंड स्पीड हो गई आपकी, वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स हो गए।
सॉरी, वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स में क्या होता है, आपने हेडसेट डाला और आप बिल्कुल ही अलग दुनिया में चले जाते हो, अलग ही चीज़ें आपको दिखती हैं। कई बार आपने देखा होगा वो हेडसेट डाल के गॉगल्स लगा के आपको आसपास का कुछ भी नहीं दिख रहा, लेकिन आपको एक मूवी दिख रही है और सिर्फ जो वो एक वर्चुअल चीज़ दिख रही है और आपको ऐसा लगता है आप उस वर्चुअल रियलिटी में हैं। अभी तक तो आपने सिर्फ यही देखा है कि एक मूवी चल रही है या फिर आप बाइकिंग कर रहे हो, राइट, गेम्स वगैरह में देखा है कि आप बाइक चला रहे हो, इस तरीके की रोड है। इसी तरीके से अभी सिर्फ गेम्स तक सीमित नहीं रहेगा, अब लोग कहीं भी बैठ के पार्टी कर सकेंगे, अपना ग्रॉसरी खरीद सकेंगे, मूवीज़ देख सकेंगे, एक दूसरे की प्रेजेंस तक फील कर सकेंगे virtually, not physically but virtually. अब ये META VERSE जो है, it is a parent company. अब आप ये लगा लीजिए META VERSE कोई इस तरीके की कंपनी नहीं है, it is a parent company या फिर आप कह सकते हो अम्ब्रेला कंपनी के रूप में जानी जाएगी। अम्ब्रेला कंपनी क्यों कहा गया है, देखिए जैसे कि आपको पता है अल्फ़ाबेट है, राइट, गूगल की पेरेंट कंपनी, उसके अंडर ही क्या चलता है आपका यूट्यूब, राइट, गूगल वेब, ये सारी चीज़ें अल्फ़ाबेट के अंडर आती है, it is a parent company. इसी तरीके से मेटा को मार्क जुकरबर्ग ने पेरेंट कंपनी बना दिया है और इसके अंडर चलेगी आपकी F B, Facebook, WhatsApp, Insta, ये सब चीज़ें इस मेटा के अंडर चलेगी, it is a parent company. और ये जो फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम है, ये सब इसकी कौन सी कंपनीज़ हैं, चाइल्ड कंपनीज जो लगा लीजिए आप, ठीक है। आप I hope आपको समझ में आया होगा, इसीलिए इसको अम्ब्रेला कंपनी भी बोला गया है मेटा को। सो, आगे चलते हैं। इसका जो सिंबल है मेटा का सिंबल इस तरीके से बनाया गया है, this is the symbol of Meta. इसका मतलब क्या है, इन्फिनिटी, कभी भी ना ख़त्म होने वाला। So META VERSE, Meta and universe मतलब कि beyond universe, it is a hypnotize hypothesized iteration of internet supporting persistent online 3D virtual environments through conventional personal computing as well as virtual and augmented realities headsets. Metaverses in some limit forms are already present on the platforms जैसे कि VR chat, video games जैसे कि Second Life, इन सब में META VERSE अभी भी एग्जिस्ट करता है।
मेटा जो है, जो टेक जाइंट जिसको हम फेसबुक बोलते थे, has already made a significant investment in virtual reality, including 2014 acquisition of Oculus. जो uh, 2014 में ऑक्यूलस को इन्होंने एक्वायर किया था, वो भी एक वर्चुअल रियलिटी पे भी बेस्ड है, राइट। सो ये आप पढ़ सकते हैं नीचे से। माइक्रोसॉफ्ट में भी इसके ऊपर काम चल रहा है। सो 2022 तक जो है इनके पास काम हो जाएगा। And US army is currently working with Microsoft on augmented reality HoloLens 2 headset for soldiers to train, rehearse, fight in, right. तो ये आप देख सकते हैं कि META VERSE कितना ज़्यादा जो है वो बढ़ चुका है, कितनी जगह पे ये META VERSE की टेक्नोलॉजी आ गई है। सो, अब हम डिस्कस करते हैं एक डायग्राम के थ्रू कि ये META VERSE किस तरीके से काम करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल कि हमें कोई मीटिंग अटेंड करनी है, आप किसी ऑफिस में काम करते हो एंड ये सब आपके फ्रेंड्स हैं। फ्रेंड आप, ये आप हो, ये आपकी फ्रेंड है, she is your friend and he is your boss. आप सभी को एक प्रेजेंटेशन देनी है, राइट। तो आप सभी को एक प्रेजेंटेशन को डिस्कस करना है और एक कॉन्फ्रेंस मीटिंग अटेंड करनी है। आप क्या करेंगे, एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस मीटिंग करवाएँगे। एक रूम होगा जहाँ पर जो भी डाटा है आपका, जो भी चीज़ें हैं वो आप वहाँ पर लेके जाएँगे, राइट। सब कुछ काम होगा वर्चुअली। आपने यहाँ पर, आप अपने घर पे बैठे हो, ये चारों अपने अपने घरों में बैठे हैं, right. A B C D, इसने भी हेडसेट पहना हुआ है, इसने भी हेडसेट पहना हुआ है, इसने भी हेडसेट पहना हुआ है और इसने भी हेडसेट पहना हुआ है। आप अपनी प्रेजेंटेशन रखते हो यहाँ पर, राइट। जैसे भी करके आप ऑनलाइन वर्चुअली आप एक प्रेजेंटेशन दे रहे हो। आपको ये लगेगा कि ये जो आपकी कोलीग है ये भी आपके साथ में बैठ के उसी प्रेजेंटेशन को देख रही है जिस प्रेजेंटेशन को आप देख रहे हो। सिमिलरली इस कोलीग ने भी वही हेडसेट पहना हुआ है, इसको भी वर्चुअली ऐसा लगेगा कि आप यहाँ पर बैठे हुए हो और इस तरीके का एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा वर्चुअली जहाँ पर आप चारों ही मीटिंग अटेंड कर पा रहे होगे इस तरीके से, राइट। यहाँ पर मीटिंग अटेंड हो रही होगी, लेकिन आप लोग अपने अपने घर में बैठ के ये मीटिंग अटेंड कर रहे होंगे। सिर्फ वर्चुअली एक इस तरीके का एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा जहाँ पर कि मीटिंग अटेंड हो रही होगी, प्लस बातें हो रही होंगी। जैसे कि आ, ये आप हो, आप किसी चीज़ के बारे में समझा रहे हो तो यहाँ पर आवाज़ आएगी आपको आपके हेडसेट में। सिमिलरली इसको इन ये जो आपके कोलीग हैं इनको हेडसेट में अपनी आपकी आवाज़ सुनाई देगी, इनको कुछ बोलना है तो ये बोलेंगी और इस तरीके से यहाँ पर वर्चुअली एक मीटिंग होगी हेल्ड। सिमिलरली।
जैसे कि ये एक एक्सपीरियंस है, आपको कहीं घूमने जाना है, आपने हेडसेट लगाए हुए हैं, आपने और आपकी फ्रेंड दोनों ने हेडसेट्स लगाए हुए हैं, लेकिन आप लोग घूमने जा रहे हो एक वर्चुअल ही रियलिटी में, मतलब रियल में नहीं है, ये एक वर्चुअल रियलिटी है, दोनों घूम रहे हो। अगर हाथ पकड़ना है तो दोनों को इस तरीके की फीलिंग आएगी कि एक दूसरे ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है with the help of sensor, sensors मदद करेंगे और आप दोनों ही एक नई वर्चुअल रियलिटी में घूम रहे होगे। मतलब कि जैसा कि स्पेस उसको दिखाई देगा वो जहाँ घूम रही है वैसा ही स्पेस आपको दिखाई देगा कि आप भी वहाँ घूम रहे हो। और इस तरीके से कई जगह पे आप एक्सप्लोर कर सकते हो वर्चुअली, not physically. Okay, घर बैठे बैठे ही। <clears throat> तो इससे आपका मूवी का भी खर्चा बच जाएगा काफ़ी। <coughs> यहाँ पर मार्क जुकरबर्ग हैं, इन्होंने अपना अवतार बनाया था। तो ये अवतार आप देख सकते हैं। क्या होगा, मार्क जुकरबर्ग ने एक हेडसेट डिवाइस पहना हुआ है, ठीक है। वो जब डिवाइस के थ्रू देखते हैं तो उनको दिखता है कि इस सी के ऊपर ये अवतार बना हुआ है इन्हीं का, ठीक है। लेकिन अगर कोई थर्ड पर्सन यहाँ से देखेगा इस सी की तरफ तो उसको ये अवतार दिखाई नहीं देगा। सिर्फ ये अवतार किसको दिखाई देगा, मार्क जुकरबर्ग को। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये एक हेडसेट पहना हुआ है जिसकी हेल्प से वो ये सब चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। एक वर्चुअल रियलिटी को रियल में एग्जिस्ट करता हुआ देख सकते हैं वो। ऑल राइट, ये सब एक वर्चुअल रियलिटी होगी। जैसे कि सी है यहाँ पर, उनको सामने एक अपना अवतार खड़ा हुआ दिखाई देगा यहाँ, या फिर कोई भी चीज़ ऐसी वर्चुअली जो भी क्रिएट करवाई गई होगी वो सब दिखेंगे। ऑल राइट, अभी तक आप सिर्फ फेसबुक में अवतार बनाते थे, META VERSE में क्या होगा, आपको सामने सामने वो अवतार्स दिखेंगे भी। समझ आ गई? चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं। अब इसी तरीके से यहाँ पर है, आपको कोई चीज़ एक्सप्लोर करनी है, किसी सिटी में घूमने जाना है या फिर कहीं घूमने जाना है, तो इसी तरीके से आप ये हेडसेट है आपका, आप हेडसेट लगाएंगे और एक नई दुनिया में चले जाएंगे, राइट। एक साइकेडेलिक एक्सपीरियंस होगा आपको, बिल्कुल डिफरेंट सा, और एक नई दुनिया में आप जाएंगे, एक्सप्लोर करेंगे और आपको लगेगा मैं चल रहा हूँ उसी दुनिया में, मैं सब काम कर रहा हूँ, बट वो सब होगा वर्चुअली। अब क्या होगा, उन्होंने ये भी कहा है कि आप लोग शॉपिंग कर सकते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल आप घर बैठे हो, आपने हेडसेट लगाया हुआ है, आपको सो एंड सो शॉप से कुछ ख़रीदना है। आपने क्या करा, आपका एक अवतार जो होगा वो जाएगा उस शॉप के पास, शॉपकीपर को बोलेगा कि मुझे ये सब चाहिए। वहाँ पर जो शॉपकीपर होगा उसने भी वो हेडसेट पहना होगा, उसको पता चल जाएगा कि हाँ भाई इसको ये सब चाहिए, तो वो क्या करेगा, वो आपको ऑर्डर सेंड कर देगा घर पे। आपको समझ में आ रही है किस तरीके से होगा कि हेडसेट कितना कितना मतलब कमाल की चीज़ है ये कि मैं घर पे मैंने हेडसेट लगाया हुआ है, मेरे को दुकान तक जाने की भी ज़रूरत नहीं है, मेरा अवतार वहाँ तक जाएगा और सिमिलरली जिसने सामने, जिस दुकान वाले ने उस हेडसेट को पहना होगा, उसको भी मेरा अवतार आता हुआ दिखेगा कि हाँ इसको ऑर्डर चाहिए, वो ऑर्डर प्लेस करेगा, वो आपके घर तक पहुंचाएगा। और लेकिन घर तक पहुंचाने के लिए तो एक्चुअल बंदे की ज़रूरत ही होगी, राइट। ये सिर्फ तब तक का है जब तक आपको सामान ऑर्डर करना है। तो I hope आपको समझ में आया होगा META VERSE क्या चीज़ है, बेनिफिट्स क्या हैं ये। देखिए, रियल वर्ल्ड में एक वर्चुअल वर्ल्ड भी होगा, तो ये एक बेनिफिट है। क्रिएटिव इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा बहुत ज़्यादा, जैसे ग्राफिक डिज़ाइनर्स हो गए, कोडिंग्स हो गई, ये सब हो गए, इन सब लोगों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। नई नई टेक्नोलॉजीज़ आपको देखने को मिलेंगी, नई नई इन्वेंशंस आपको देखने को मिलेंगी। टाइम सेव होगा, इन्वायरमेंट के लिए अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि आप जब घर में ही वर्चुअली मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं, घर में पार्टी कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ना ही बाहर जाओगे, ना ही पॉल्यूशन होगा, ना ही आपके आपको हार्म होगा और टाइम भी बचेगा, प्लस इन्वायरमेंट को भी फ़ायदा होगा। समझे? तो ये था आपका META VERSE. डिसएडवांटेजेस से क्या हो सकते हैं कि एक हर चीज़ एक वर्चुअल लेवल पे हो जाएगी, तो जिसकी वजह से आपका जो ब्रेन है वो ढंग से काम नहीं करेगा। Because obvious सी बात है, जब हर चीज़ ही वर्चुअल रहेगी तो आपके ब्रेन में भी प्रॉब्लम आ सकती है। आप जब आ, हर चीज़ वर्चुअल होगी तो आप रियलिटी से आपका वास्ता नहीं रहेगा। कुछ टाइम बाद आप हर चीज़ वर्चुअल करने की कोशिश करोगे, रियल वर्ल्ड से बहुत ही ज़्यादा दूरी बन जाएगी। दूसरा, डाटा की रक्षा और डाटा की प्राइवेसी। अब ये तो है नहीं कि आपका डाटा, फॉर एग्जांपल आप जाते हो कहीं मीटिंग अटेंड करते हो, अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट शेयर करते हो, तो वो डॉक्यूमेंट्स वर्चुअली आपके हिसाब से आपको क्या लगता है क्या वो सेफ़ रहेंगे? नहीं। आप वो जो थर्ड पार्टी जो होगी, फेसबुक होगी, मेटा होगी, उसके पास ये सारा डाटा सेव्ड होगा, जो कि लीक होने का भी डर हो सकता है, because हर काम तो वही करवा रही है ना। इसी तरीके से आपकी प्राइवेसी भी लीक हो सकती है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप जा रहे हैं कि पार्टी अटेंड कर रहे हैं वर्चुअली, वहाँ पर कितने लोग आए, किस टाइम आए, क्या मतलब जो भी बातें हुई वहाँ कन्वर्सेशन हुई, वो सब चीज़ें जो होंगी वो प्राइवेट नहीं, वो कैसी हो जाएंगी, एक आपकी प्राइवेसी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी उसमें। दूसरा, जो डिवाइसेस हैं, जो ये हेडसेट्स हैं, ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली पड़ेंगे और आम जैसे आप जैसे लोगों के लिए ये एक सपना ही है, because सपना रह सकता है, because इतना महंगा हेडसेट ख़रीदना और उसमें ऑपरेट करना वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। और डिवाइसेस हैं, सेंसर्स हैं, तो अभी हमारी जो इकनॉमी है वो डेवलपिंग इकनॉमी है, तो उसके लिए ये META VERSE का जो लॉजिक है या जो META VERSE का सिस्टम है, ये थोड़ा सा टिपिकल और थोड़ा सा महंगा जो है पड़ने वाला है एक आम आदमी के लिए। I hope आपको समझ में आया होगा META VERSE. जो भी प्रॉब्लम हो आप मुझे बता सकते हैं। Till then take care, good luck and keep.